चलो भाई पढ़ना स्टार्ट करें। हम महात्मा गांधी का इंडिया आने के बाद के भारत के बारे में लास्ट क्लास में पढ़ रहे थे। अब बातचीत बिल्कुल बंद कर दो, किसी को पर्सनली मुझे ना बोलना पड़े कि बातें नहीं करनी। महात्मा गांधी ये उपाधि मिल गई थी भारत आने के कुछ टाइम बाद ही। महात्मा गांधी का इंडिया आना कब, वापसी कब हुई, क्या डेट थी? 1915। इस दिन हर साल एक डे मनाते हैं हम, प्रवासी भारतीय दिवस, उन इंडियंस की याद में जो किन्हीं कारणों से अपना देश छोड़ के विदेश में जा बसे, और एक तरह का फेस्टिवल टाइप मनाते हैं 3 दिन तक, या तो 7 8 9 या 8 9 10 या 9 10 11। ये डेट या तो पहले आती है या बीच में या बाद में आएगी, जरूरी है क्योंकि इसी दिन महात्मा गांधी इंडिया आए थे। महात्मा गांधी ने इंडिया आके जी के गोखले इनसे एक मूल मंत्र सीख लिया, और वो मूल मंत्र क्या था कि भैया कुछ मत कर, पहले ये देख इंडियन चाहते क्या हैं। और इसीलिए गांधी ने पूरा 15 खाली 16 खाली पहला आंदोलन 17 में चलाया, जो कहां पर था? चंपारण। चंपारण के बिहार के किसान परेशान थे। एक स्पेशल पद्धति थी तीन कठिया, जिसमें खेत को 20 हिस्सों में बांट के जो सबसे उपजाऊ 3 हिस्से होते थे उनमें खेती करनी पड़ती थी नील की। नील मतलब इंडिगो, और इंडिगो मिट्टी के पीएच मान को बढ़ा देता है, जिस कारण से, अ, घटा देता है, जिस कारण एसिड की मात्रा जो नेचर है उसका वो बढ़ जाता है। मिट्टी लगातार अगर एसिड का नेचर बढ़ता जाएगा बढ़ता जाएगा तो ये कॉमन सेंस है कि उसकी उपजाऊ क्षमता, फर्टिलिटी पावर कम हो जाएगी, जिसके चलते हम जो कृषि प्रधान देश है, हमारे देश में तो मिट्टी सारी खराब, तो हमारा देश खाएगा क्या? इसका विरोध हम कर रहे थे और इस पद्धति को नाम दिया गया था तिन कठिया, जिसका विरोध करने के लिए महात्मा गांधी को एक आदमी थे रामचंद्र शुक्ल, इन्होंने कहा कि सर आप गुजरात में बैठे हैं और आपकी बहुत ज़रूरत हमें बिहार में है। तो रामचंद्र शुक्ल के कहने पर महात्मा गांधी बिहार के चंपारण में गए, जहां गांधी जी ने तिनकठिया पद्धति, जिसमें 3/20 यानी 3 हिस्से टोटल 20 में से नील खेती करने के लिए कंपलसरी थे, इसका विरोध किया। और महात्मा गांधी के पहली बार यहाँ इंडिया में देखा कि सत्याग्रह का इस्तेमाल हुआ। इससे पहले महात्मा गांधी ने सत्य के लिए आग्रह सिर्फ अफ्रीका में कर रखा था। और हम जानते हैं गांधी जी ने खुद कहा है कि I was born in India but I was made in South Africa, कि भाई मुझे जो बनाया, मैं जिस काबिल हूँ ये इसीलिए काबिल हूँ क्योंकि मैं साउथ अफ्रीका गया। अगर मैं इंडिया में ही रहता तो एक दब्बू और बिल्कुल शांत और जो बोल भी ना पाए इस तरह की पर्सनैलिटी थी गांधी की। लेकिन गांधी फिर देश के, दुनिया के सबसे बड़े मास लीडर कहलाए। तो कहीं ना कहीं साउथ अफ्रीका का वो एक्सप्लॉयटेशन, वो बेइज्जती जो गांधी की हुई, एक दिन मैंने आपको 2 मेंढक की कहानी सुनाई थी कि अगर उबलते पानी में डालोगे तो तुरंत, अ, वो कहीं ना कहीं नुकसान जो है वो देखेगा और एकदम कूदेगा, लेकिन जिसको धीरे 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 आदत पड़ जाएगी एडजस्टमेंट की, फाइनली वो एडजस्ट करते करते ही मर जाएगा। तो महात्मा गांधी ने अफ्रीका में तुरंत से विरोध किया और जिसके चलते महात्मा गांधी फेमस भी हुए। कितने साल अफ्रीका में काट के आए?
जब गांधी इंडिया पहुंचे तो गांधी जी की, ऐसा नहीं कि इससे पहले इंडिया नहीं आए, 1901 के कांग्रेस के अधिवेशन में गांधी एक मेंबर थे कांग्रेस के सेशन में। तो महात्मा गांधी ने इंडिया 17 में पहला आंदोलन सत्याग्रह का जो यूज किया चंपारण, पहला चंपारण था। चंपारण में गांधी जी की जीत हुई, एक समिति बनाई गई जिसने कहा कि हाँ ठीक है, ये गलत तरीका है तीन बटा बीस पे जबरदस्ती खेती करवाना, और गांधी जी की बात ऊपर आ गई कि भाई इसको आप विरोध करते करते गांधी जी लीडर बन गए चंपारण के, बिहार के। गांधी जी की किस्मत साथ दे रही थी, और जब आपकी किस्मत साथ चलती है ना, इनफैक्ट आगे आगे भाग रही थी, तो आपको ऐसी सिचुएशंस मिलती जाती हैं कि आपका काम आगे से आगे बढ़ता चला जाता है। गांधी गुजरात के हैं, चंपारण बिहार में गांधी जी फेमस हो गए 1917 में, पर अभी लोकल लीडर है, कोई देश नहीं जानता कौन गांधी जी। इसी टाइम पर बाय चांस अहमदाबाद में जो मिल मजदूर हैं, इन लोगों ने एक तरह से हड़ताल कर दी। और इसका कारण क्या था, अहमदाबाद में कुछ सालों पहले, कुछ महीनों पहले प्लेग फैला था। प्लेग एक एपिडेमिक है, जैसे पेंडेमिक कोरोना आया दुनिया में महामारी, ऐसे ही प्लेग जो कि चूहों से फैलता है, जिसमें आरबीसी पे प्रभाव पड़ता है। जैसे कोरोना में रेस्पिरेटरी सिस्टम पूरा डिस्टर्ब हुआ ना, ऐसे ब्लड पे इफेक्ट डालता है प्लेग। तो 1917 में चंपारण और 18 में गांधी जी की किस्मत ने इनका साथ दिया। बाय चांस इसी टाइम पर अहमदाबाद में जो मिल में काम करने वाले मजदूर थे, ये सब इकट्ठे हो गए और इन सब ने गांधी जी को अप्रोच किया कि गांधी जी आपने चंपारण के किसानों की हेल्प की, अब हमारी हेल्प कर दीजिए। मुद्दा क्या था, क्यों ये हेल्प चाहते थे? कुछ महीने पहले यहाँ प्लेग फैला था और प्लेग जब फैला तो अहमदाबाद में जो बड़ी बड़ी मिल लगी हुई थी कपड़ों की, यहाँ मजदूर काम करते हैं, मिल में मिल मालिक होते हैं और मिल के मजदूर होते हैं। ये मिल मजदूर ज़्यादातर भारत के इस इलाके से जाते हैं। आप जानते हैं कि मजदूरी करने आज भी भारत का जो मध्य भारत है, ये आज भी नौकरियों की तलाश में बाहर जाता है, आप सबको पता है ये बात। तो यहाँ पे क्योंकि कंडीशंस उतनी पॉजिटिव नहीं थी, यहाँ कोई बहुत ज़्यादा कॉटन तो पैदा नहीं होता कि मिल लग जाए। कॉटन की जो मिट्टी है वो काली मिट्टी है, और काली मिट्टी ब्लैक सॉइल आपकी या तो गुजरात में है या महाराष्ट्र में। तो भाई जहाँ काली मिट्टी, जहाँ रॉ मटेरियल होगा वहीं तो इंडस्ट्री बनेगी। अब यहाँ काली मिट्टी है जिस कारण यहाँ कॉटन की इंडस्ट्री लगना आसान है। इस पूरी बेल्ट में जब इंडस्ट्री है तो नौकरी है, और नौकरी है रोजगार है तो लोग भागे भागे जाते ही हैं। मध्य भारत से बहुत सारे लोग अपनी रोजी रोटी कमाने यहाँ जाते थे। ठीक है, सब कुछ ठीक चल रहा था। यहाँ अचानक से प्लेग फैल गया। प्लेग फैला तो मौत होने लग गई, और ये फैलता है जैसे आज एक को है कल पचास को, फिर पांच सौ को, जैसे कोरोना नहीं था एक एक से फैला। जब ये प्लेग फैला तो यहाँ अचानक से दिन रात दिन रात मौत की संख्या बढ़ने लग गई। लोग डरते हैं, हर कोई आदमी मरने से डरता है। यहाँ के मजदूरों ने डिसाइड किया कि भैया इस एरिया में रहेंगे तो मर जाएंगे, ना माँ बाप का मुंह दिखेगा ना हस्बैंड वाइफ कोई घर वाले जो रहते हैं वहाँ। तो ये रातों रात अपना बोरिया बिस्तर बांध के भागने लग गए। आपको याद होगा कोरोना में कितने लोग ट्रेन बंद हो गई, हज़ार दो हज़ार किलोमीटर सफर तय करके, देखे थे ना वो पिक्चर्स आपने, रास्ते में कोई चाय की दुकान नहीं, कुछ खाने का नहीं, कैसे पैदल कितने लोग नहीं ट्रेन के नीचे कट के मर गए थे बेचारे जाते जाते। तब भी ऐसा ही हुआ, हजारों की संख्या में लोग यहाँ काम करते थे, ये वापस भागने लग गए बिहार, उड़ीसा, झारखंड, मध्य प्रदेश, जिन गाँव से ये गरीबी को काटने के लिए बेचारे शहर आए थे।
जब ये वापस जा रहे थे ना, तो इनकी चिंता हुई मिल के मालिकों को, इनकी चिंता नहीं हुई एक्चुअल में अपने मजदूरों की, क्योंकि काम नहीं होगा, अपने फायदे की चिंता हुई कि भैया अगर ये भाग गए तो हमारा काम धंधा कैसे चलेगा। तो मिल मालिकों ने इन मजदूरों को रोकने के लिए उस टाइम पर, देखो किसी भी आदमी को रोकना है तो पैसे से बड़ा लालच आप किसी गरीब को दे ही नहीं सकते। इन मिल मालिकों ने इनको ये कहा कि तुम यहाँ रुक जाओ, हम तुम्हारी जो सैलरी है, जो तनख्वाह है, ये कई गुना बढ़ा देंगे। अब आदमी बेचारा गरीब आदमी ना दुखी होता है, वो सोचता है यार, फिर वो लॉजिक अपने आप मन में देता है कि मरना होगा, मौत आएगी तो यहाँ भी आएगी, यहाँ भी नहीं बचूंगा, और अगर मौत लिखी है तो अपने घर भी मरूंगा, क्यों ना यहाँ कुछ पैसा कमा लिया जाए। अब कमाई मोटी होने के चांसेस थे, क्योंकि इस टाइम पे जब कोई भी काम नहीं कर रहा, आप काम कर रहे हैं तो आपकी वैल्यू बढ़ जाती है। इन बेचारे कुछ लोगों ने, मजदूरों ने रुक के यहाँ मालिकों के चंगुल में एक तरह से आ गए, वो पैसे के लालच में, और काम किया। मिल मालिकों को फायदा ये हुआ, इनकी मिल बंद नहीं पड़ी, और जब मिल बंद नहीं पड़ी तो इनका प्रॉफिट बढ़ता रहा। अगर मिल बंद हो जाती, कोई मालिक जाके थोड़ी ना मशीन चलाएगा कपड़े बनाने की, तो ये सोचो मालिकों को मुनाफा एज it is मिलता रहा। किसके कारण ये मुनाफा मिल रहा है? लेकिन मजदूर बेचारा ये बात नहीं देख रहा, वो सोच रहा है भाई मुझे मोटा पैसा मिल रहा है, मैं काम कर लूं। उसको ये नहीं पता कि जितना तू कमा रहा है ना, तो, तो जितना उसकी मोटी कमाई है उसका एक अंश मात्र कमा रहा है। अब ये अपने मुनाफे में ठीक है, दोनों का फायदा था। कुछ दिन बाद जैसे पेंडेमिक खत्म हो गया, ऐसे एपिडेमिक भी खत्म हो गया, दो ढाई महीने बाद मजदूर यहाँ पे धीरे धीरे देखा भाई बीमारी भाग गई, यहाँ से वापस अब भूखे मरते आदमी, आपने देखा नहीं, फिर से वापस लोग आ गए दिल्ली में जहाँ मेन कमाई का साधन था, यहाँ से भी लोग आने लग गए अहमदाबाद में। तो जब ये मिलों में मजदूरों की संख्या रोज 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 बढ़ने लगी, तो मिल मालिकों को लगा अब इनको सिर पे क्यों बैठा के रखना, जिनको हम पहले पैसे ज्यादा दे रहे थे वापस इसी कैटेगरी में ले आते हैं। तो इन लोगों ने कहा कि ठीक है मालिक, आप हमें उस कैटेगरी में ले तो आओगे, लेकिन हमें प्लेग के नाम का कोई बोनस तो दो। हमने आपकी मिल तब चलाई जब दुनिया मौत से भाग गई थी डर के, हम यहाँ तब भी रहे, तो हमें प्लेग बोनस चाहिए, हमारी सैलरी में इजाफा कर दो, और कितना इजाफा, जितना मिलता है इसका पचास परसेंट और बढ़ा दो, यानी डेढ़ गुना कर दो हमारी ये सैलरी। अब मिल के मालिकों ने देखा कि इतने मजदूर आ गए, ये पचास मजदूर सौ मजदूरों की मैं क्यों सुनूं, भाई मेरी कोई जरूरत नहीं है, अब इनको काम की जरूरत है, मेरी जरूरत तो ये बाहर से आने वाले लोग पूरी करेंगे। उन्होंने अपना मुनाफा ना घटाना पड़े इस चक्कर में कहा कि इतना बोनस बोनस हम नहीं देते, जितना दे दिया ठीक है, वापस सब एक ही कैटेगरी में हो। अब मिल के मजदूरों ने गांधी को अप्रोच किया और कहा गांधी जी ये तो चीटिंग है, जब हमने उन लोगों से बेहतर काम किया, खराब कंडीशंस में किया, तो हमारा हक उनसे तो ज्यादा बनता होगा। गांधी ने कहा बिल्कुल ठीक बात है, मालिकों ने मोटा मुनाफा कमाया है तो उसमें कुछ हक इन मजदूरों का भी बनता है और प्लेग बोनस इनको मिलना चाहिए। कितने पे अड़ गए मजदूर? मालिकों को फिर फील हुआ कि हाँ यार ठीक कह रहे हैं भाई, इनकी वजह से हमने करोड़ रुपए कमाए हैं। तो उन्होंने कहा ठीक है हम तुम्हें प्लेग बोनस देंगे, पर इतना मोटा नहीं दे सकते प्लेग बोनस, हम तुम्हें बीस परसेंट प्लेग बोनस देंगे। अब वो पचास की डिमांड कर रहा है जो मिल का मजदूर है, और जो मालिक है वो बीस परसेंट पे अड़ गया। ये तीस परसेंट के बीच की गड़बड़ दुखी कर रही थी। तो महात्मा गांधी ने मजदूरों का साथ दिया और यहीं पे एक अनुसुईया बेन पटेल थी। अनुसुईया, अनुसुईया बहुत बड़े एक मिल मालिक की बेटी थी, इसका बाप और इसका भाई बहुत बड़े मिल के मालिक थे। ये बड़ी अजीब बात थी कि अनुसुईया बेन पटेल महात्मा गांधी की बात मान के मजदूरों को लीड करने के लिए चली गई, जबकि इसके पिताजी खुद बहुत बड़े मिल के मालिक हैं। यहाँ मजदूरों को एक तरह का ये होता है ना, स्ट्रेंथ मिलती है कि हमारे साथ इतने बड़े घर से आके एक महिला जुड़ गई। फिर यहाँ पे मजदूरों ने कहा कि हम लोग जो है अपनी स्ट्राइक कर रहे हैं।
और ये ताला तब खुलेगा जब हमारी ये स्ट्राइक पे आप लोग हमारी बात को मान जाओगे। तो मजदूरों ने मिल के मालिकों को परेशान करने के लिए बाहर गेट पे धरना दे दिया। एक दिन, दो दिन, दस दिन, बीस दिन, मजदूर कितने दिन धरने बैठेंगे? भूखा आदमी बहुत लंबा धरने पे टिक नहीं सकता, क्योंकि जिसके घर में रोज की कमाई आती है ना, वो अगर दस दिन बीस दिन कमाएगा नहीं तो भूखा मर जाएगा। अब ये बात मालिक जानते थे कि ये मजदूर बहुत लंबे यहाँ टिक नहीं पाएंगे, तो मालिकों ने कहा कि ठीक है, हम भी इनकी ऐंठ निकालते हैं और खोलते ही नहीं है, नहीं खोलेंगे एक महीने दरवाजा। तो मालिक अपने पे अड़ गए, मजदूर दुखी होने लग गए। धीरे धीरे मजदूरों को फील हुआ कि हम ये लंबी चला नहीं पाएंगे ये चीज़, क्योंकि हमारे घर में खाने के दाने नहीं हैं। गांधी ने देखा मजदूर नीचे जा रहे हैं, मतलब मजदूर अब झुकेंगे, तो गांधी ने इनको एक तरह से स्ट्रेंथ देने के लिए कहा कि मैं इन मजदूरों के बिहाफ पे यहाँ भूख हड़ताल करूंगा। ये वर्ड इससे पहले इस्तेमाल नहीं हुआ था। ये क्वेश्चन आ जाएगा एग्जाम में, भारत में भूख हड़ताल का पहला प्रयोग गांधी ने कहाँ किया? तो अहमदाबाद के मिल मजदूरों के लिए। चंपारण में गांधी भूख हड़ताल पे नहीं बैठे, बाद में लिख लेना, पहले सुन लो, ये मैं अपने आप भी लिखवा दूंगी। भूख हड़ताल का पहला प्रयोग पूछे तो किस सन में किया और कहाँ के मिल मजदूर हैं ये? अहमदाबाद। महात्मा गांधी के भूख हड़ताल पे बैठना बड़ी बात थी, क्योंकि इससे पहले ऐसा हुआ नहीं। तो जो अब खुद देखो, गांधी भी वेल ऑफ फैमिली से, गांधी कोई गरीब आदमी नहीं है। गांधी के पिताजी उस जमाने में राजकोट के दीवान थे, तो उठ बैठ अमीरों में थी इनकी, सब जानते थे। महात्मा गांधी के भूख हड़ताल पे बैठने से मिल के मालिकों को लगा कि भाई कुछ ना कुछ गलत है और बैठ के हमें बात कर लेनी चाहिए। मिल मालिक और मजदूरों के बीच में गांधी जी हो गए और मिल मालिकों ने कहा कि गांधी जी आप खुद भी अच्छे घर परिवार से, आप देखिए अगर हम मुनाफा नहीं कमाएंगे तो चलेगा कैसे बिजनेस? भाई कोई भी आदमी बिजनेस करता है तो प्रॉफिट तो चाहता है ना, अगर उसे प्रॉफिट नहीं है तो बिजनेस खत्म कर देगा, फिर ये भूखे ना मरेंगे, इनको काम धंधा कौन देगा? महात्मा गांधी को लगा मालिक भी ठीक कह रहे हैं और मजदूर भी ठीक कह रहे हैं। अब बात अड़ गई, पचास परसेंट ज्यादा है। मालिक कह रहे हैं सर इनको पचास परसेंट देंगे तो हमारा मुनाफा घटेगा, मुनाफा घटेगा तो हम बिजनेस क्यों करेंगे? तो ये कह रहे हैं कि जी पचास परसेंट हमें चाहिए, मालिक कह रहे हैं जी हम, आप कह रहे हो बड़े हो समझदार हो, बीस परसेंट दे देंगे। गांधी ने बिचौलिए के रूप में दोनों को समझाया, मालिकों को कहा देखिए पचास परसेंट तो चल ज्यादा है पर बीस परसेंट कम है, तुम पैंतीस परसेंट पे आओ, पंद्रह परसेंट बढ़ा दो। जैसे पचास से पैंतीस फिर भी ठीक लग रहा है। मजदूरों को कहा कि भाई तुम जो डिमांड कर रहे हो ना बहुत ज्यादा कर रहे हो, कोई भी मालिक अगर मुनाफा नहीं होगा तो तुम्हें रोजगार क्यों देगा, वो तो निकाल देगा तुम्हें। मालिक रोजगार तब देता है जब उसके अपने जेब में भी पैसा आता है, तभी तो वो तुम सबकी सैलरी देगा। ये बात इनको भी समझ में आ गई, इनको भी। इनको कहा मालिकों को पंद्रह परसेंट बढ़ा दो, इनको कहा पंद्रह कम कर दो, तो बीच में एक फिगर आ गया थर्टी फाइव परसेंट। दोनों राजी हो गए और इस तरह गांधी की वाहवाही हो गई। कौन से आंदोलन में? हाँ, पहली बार क्या शब्द इस्तेमाल किया गांधी जी ने? अब गांधी लोकल अखबारों में छा गए कि भाई ना तो मारकाट की बात की, मजदूरों की भी बात को सामने रख दिया और मालिकों का भी बहुत नुकसान नहीं होने दिया। पहले गांधी इस बेल्ट में फेमस थे, अब गांधी इस बेल्ट में फेमस हो गए। गांधी की किस्मत आगे आगे भाग रही है, जब किस्मत भागती है तो आपके रास्ते बनते हैं, फिर आप मेहनत करते हैं, रिजल्ट आता है। तीसरा गांधी का लक यहाँ चला फिर से, खेड़ा, ये गुजरात में ही है। यहाँ के किसानों ने आंदोलन कर दिया। क्यों आंदोलन कर, कर दिया? क्रॉप फेलियर, इनकी फसल बर्बाद हो गई। अंग्रेजों ने ना बहुत पहले रूल्स बना रखे थे। अंग्रेज तो आपके यहाँ 1860 से रूल्स के अकॉर्डिंग ही तो काम कर रहे थे। जब तक आपने क्रांति की तब तक तो आपके यहाँ राजपाट था, आपके यहाँ के राजा थे, आपके जो मुगलों के नहीं बचे हुए थे ये।
मुगलों का फॉर्मूला पता होगा, भाजसा, बाबर, हुमायूं, अकबर, जहांगीर, शाहजहां, औरंगजेब। औरंगजेब की डेथ हो जाती है 1707 में, लेकिन इसके बावजूद 1857, जब तक आपने रिवोल्ट ऑफ 1857 नहीं की तब तक इन्हीं के तो बच्चे और इनके अगली पीढ़ियां राज कर रही थी। जो सबसे लास्ट इनका बादशाह था उसका नाम था बहादुर शाह जफर, यही तो था लास्ट। 1857 की रिवोल्ट में ये पकड़ा गया था ना दिल्ली में, और दिल्ली के हुमायूं के मकबरे से, फिर वहां से पकड़ के इसको रंगून भेज दिया था, मांडले जेल, जहां हमारे क्रांतिकारियों को नहीं भेजते थे, वहीं जाके 1862 में इसकी डेथ हो गई थी, ये और इसकी पत्नी जीनत महल। इसके बाद फिर कोई बड़ा बादशाह नहीं माना गया। वैसे भी कहते हैं इसके सामने इसके सारे बेटे और पोतों की गर्दन काट के थाल में सजा के पेश कर दी कि तेरा आगे अंत है, तू मरेगा, तेरा खानदान खत्म है। तो लास्ट बड़ा जो देखा हमने बहादुर शाह जफर। क्रांति के बाद ये भी नहीं था, क्रांति के बाद हमारे देश में अंग्रेजों ने rule and order, law and order, जिसमें आईपीसी बनी थी, इंडियन पेनल कोड, जिसको आज तक आप फॉलो करते हैं, आपके जजेस, एडवोकेट, पुलिस थाने देखा नहीं आईपीसी की धारा लगाते हैं, ये सब रूल्स एंड रेगुलेशन कब के बाद आए हैं? 1860। 1861 में इसके ऊपर काम हुआ, और जब रूल्स नहीं माने गए, तोड़ दिए गए, तो कोर्ट बनाने पड़े। इसीलिए आपके देश में पहला कोर्ट कब बना था? कौन सा हाई कोर्ट था ये? इंडिया का ओल्डेस्ट हाई कोर्ट है ये, सबसे पहले बन गया था। ये बना था 2 जुलाई 1862 को। फिर कलकत्ता के बाद बंबई में, मद्रास में, फिर तो एक लंबी लाइन है। और आज 2023 में कितने हाई कोर्ट्स हैं आपके यहाँ? 25। सबसे नया हाई कोर्ट आपके आंध्र प्रदेश को, नहीं तेलंगाना को तो बना बनाया मिल गया, आंध्र प्रदेश को बनाना पड़ा अमरावती में, 25वां हाई कोर्ट। तो ओल्डेस्ट हाई कोर्ट याद रखना। वापस आते हैं, महात्मा गांधी जो है, इनकी किस्मत कैसे काम कर रही थी। किसानों के लिए पहले से अंग्रेजों ने रूल बना रखा था, ये रूल्स का सारा सिस्टम कि भाई किसी भी किसान की अगर फसल पिछले साल के मुकाबले इस साल 25% से कम होती है, एक मोटी बात है, पिछले साल 100 बोरी गेहूं हुए, इस बार अगर 25 भी नहीं हुए तो आपसे हम टैक्स नहीं लेंगे, ये रूल था। अगर पिछले साल के मुकाबले 25% से भी कम उत्पादन हो तो फिर हम, हम मतलब यहाँ पे, अ, अंग्रेज टैक्स नहीं लेंगे। बाय चांस की बात है, खेड़ा में किसानों की उस साल की फसल 25% से कम हुई, भाई पिछले साल जितनी उसकी एक चौथाई भी नहीं हुई। अब इन्होंने कहा कि रूल के अकॉर्डिंग तो हमें टैक्स भरना ही नहीं है, तो चलो जब टैक्स नहीं भरना तो जितना है उतना खाने में हमारा काम निकाल देगा, अगले साल फिर देख लेंगे। लेकिन अंग्रेज पहुंच गए इनसे कर लेने, इनसे टैक्स लेने। टैक्स क्या, वो बोरी अनाज और पैसा जो भी चाहो दो। तो यहाँ के किसानों ने कहा जी यहाँ इतना हुआ ही नहीं गेहूं या फिर कोई भी फसल, तो कहा नहीं हमें नहीं पता, तुम्हें टैक्स देना है। इन्होंने कहा आपकी रूल बुक में लिखा है कि नहीं देना, नहीं माने, आते रोज मारपीट करते कि टैक्स दो टैक्स दो। अब ये बात गांधी तक गई कि भैया जब क्रॉप फेलियर हो गया, जब फसल बर्बाद हो गई, तो फिर तो टैक्स देने का मतलब ही नहीं है। लेकिन ये नहीं मान रहे, नहीं मान रहे तो क्या करें। महात्मा गांधी ने पटेल को, और उस टाइम पे यंग ही थे ये, इस तरह के बाकी सब लोगों को भेजा कि तुम जाके लोगों को अप्रोच करो, किसानों को, और कहो गलत के खिलाफ आवाज उठाओ। और महात्मा गांधी खुद यहाँ लीड करके आए, और जब ये आए तो बाकी जो पीछे वाले लीडर्स थे सारे, उन सब ने फिर बढ़ चढ़ के काम किया। और महात्मा गांधी की बात अंग्रेजों को माननी पड़ी, और अंग्रेजों ने जब ये बात मान ली तो फिर वाहवाही हो गई महात्मा गांधी की। अब ये तीसरी जगह के अखबार छप रहे थे जिसमें गांधी लीडर बनाए गए। तो तीन लगातार में गांधी के साथ काम हुए। कहाँ कहाँ? चंपारण, अहमदाबाद, खेड़ा। लेकिन देखो तीनों का टारगेट अलग है। चंपारण में कौन लोग टारगेट में थे? नील की खेती वाले। और अहमदाबाद में मजदूरी करने वाले, यहाँ किसान नहीं थे। और खेड़ा में कौन थे?
नॉर्मल किसान जिनकी फसल बर्बाद हो गई, उन्होंने जो लगाया, चाहे वो मक्का लगाया, चाहे उन्होंने गेहूं या चावल जो लगाया। क्लियर हो गया ये? अब गांधी लोकल लेवल पे एक बड़े लीडर के रूप में लोग देखने लग गए। यहाँ से गांधी को एक तरह का एक होता है ना, जैसे आप पहले छोटे पेपर देते हैं, अगर मान लीजिए दसवीं की बात करें, आज दसवीं का पेपर भी है, बच्चा प्री बोर्ड देता है, तो प्री बोर्ड में देखा गलतियां ज्यादा होती हैं, समझ नहीं होती, फिर टीचर बताते हैं बोर्ड में ये गलती मत करना, मार्जिन छोड़ना, इसको अंडरलाइन करना, ये सब चीजें अगली बार अच्छी करें उसके लिए एक तरह से तैयारी होती है ना। ये गांधी की तैयारी थी। अब गांधी देश को लीड करने वाले थे, तो पहले उन्होंने अपना प्लेटफॉर्म तैयार कर लिया। बाय चांस देखो इसी टाइम पर, इसी बीच में 1914 से 1918 दुनिया में क्या चल रहा था? First world war. इस फर्स्ट वर्ल्ड वॉर का खात्मा होते होते दुनिया में बहुत सारे परिवर्तन हुए। जैसे एक एग्जाम्पल है रूस, जिसको आप रशिया या पहले यूएसएसआर कहते थे, यहाँ एक बड़ी क्रांति हो गई जिसे कहते हैं समाजवादी, सोशलिज्म। पूरा रेवोल्यूशन आया, सारे अमीर लोगों को खत्म कर दिया, मार दिया, या फिर या तो वो हमारी तरह ढल गए मजदूरों किसानों की तरह, या उनको खत्म कर दिया। और यहाँ का राजा था निकोलस सेकेंड, उसको उसकी पत्नी सब भाग भूग गए। यानी इस देश में अब राज चल रहा था मजदूरों का और मजदूरों के साथ किसानों का। तो देखो दुनिया में जो हो रहा है उसका थोड़ा फर्क तो आपके ऊपर भी आता है ना। अब महात्मा गांधी देखो जब ये सब हो रहा है, सत्रह की बात है ये, रूस में जो सब कुछ हुआ ये कौन से ईयर की घटना है? आपके यहाँ सत्रह में गांधी ने क्या कर दिया? चंपारण, और फिर अट्ठारह में अहमदाबाद और खेड़ा। तो जब वर्ल्ड वॉर चल रहा था इस बीच में रशिया तो बीच में से हट गया। रशिया के मजदूर किसानों ने कहा भाई हम क्यों लड़ें वर्ल्ड वॉर, हम तो चाहते ही नहीं वर्ल्ड वॉर, क्योंकि वर्ल्ड वॉर का टारगेट है इंपीरियलिज्म, कब्जा जमाना। हम तो कहते हैं सब जियो, अपना खूब मजे की जिंदगी जियो, मेहनत करो। इन्होंने अपने आप को हटा लिया। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर से बड़ी ताकत बाहर हो गई। कौन सा देश था ये? तब इसका नाम था यूएसएसआर या सोवियत रशिया जिसको कहते थे, जैसे यूनाइटेड स्टेट्स थी पूरी सोवियत रशिया की। इसका फर्क आप पे भी आया होगा कहीं ना कहीं। और भगत सिंह जैसे जो लड़के थे वो तो मेन इसी से प्रभावित थे, वो रशियन रिवोल्यूशन को बहुत ज्यादा एक आइडियल मानते थे कि ऐसा देश होना चाहिए। यहाँ आते हैं इस टाइम पर महात्मा गांधी के आंखों पे से पट्टी जो 1915 में चढ़ी हुई थी ना, जब ये सबको कहते हैं जाके लड़ो, लड़ो इनके लिए भर्ती हो जाओ, नहीं मिला था केसरे हिंद, अंग्रेजों का भर्ती कराने वाला सार्जेंट। ये 18 आते आते गांधी की आंखों पे से भी पट्टी हट गई कि अंग्रेज किसी के सगे नहीं है, ये अपना फायदा देख के किसी को भी अपने दोस्त बना लेते हैं। महात्मा गांधी ने 1918 के बाद जो अंग्रेजों ने किया एक देश के साथ, वो देश था तुर्की या टर्की। अभी आपने खूब न्यूज में देखा यहाँ पे कितना बुरा हाल हुआ। टर्की में उस जमाने में टर्की बड़ा था, आज जैसा छोटा देश नहीं था, टर्की बहुत बड़ा देश था। और टर्की में पूरी दुनिया के जो मुसलमान हैं ये अपना हेड मानते हैं एक आदमी को खलीफा। ये बेसिकली एक पोस्ट का नाम है, एक पद मान लो, जैसे ये है ना अपना क्या है ये दलाई लामा। दलाई लामा एक आदमी नहीं है, एक पोस्ट है, जो उस पर बैठेगा वो दलाई लामा कहलाएगा। जैसे सिखों के गुरु नहीं थे भाई, दस गुरु थे, जो बन गया वो गुरु कहलाएगा, जैसे गुरु अंगद या गुरु नानक देव जी। ऐसे ही ये एक पोस्ट थी खलीफा, इस पे जो बैठा उसको सारी दुनिया के मुसलमानों ने अपना हेड मान लिया।
अब हुआ क्या, इस हेड की पूरी दुनिया के मुसलमान एक तरह से, जैसे हम भगवान को बहुत बड़ा मानते हैं, पूरी दुनिया के मुसलमान खलीफा को बहुत बड़ा मानते थे। अंग्रेजों को किसी की शर्म थी नहीं। अंग्रेजों ने खलीफा के पद को ही समाप्त करने की घोषणा कर दी, क्योंकि तुर्की हार गया और हारे हुए के साथ ये लोग गलत व्यवहार करते ही थे। तो तुर्की, ऑस्ट्रिया, हंगरी और जर्मनी बुरी तरह से हारे और उस हार के चक्कर में तुर्की के खलीफा को अपदस्थ कर दिया। इस बात से जो दुनिया के मुसलमान थे इन सबको बहुत बुरा लगा और कहीं ना कहीं अंग्रेजों से इनके मन में एक चिढ़ पैदा हो गई। और इस चिढ़ का फायदा किसने उठाया? महात्मा गांधी ने। गांधी ने इस चिढ़ को एक नया रूप दिया। आप जानते हैं इंडिया में हिंदू मुसलमान अंग्रेजों ने पहले से बांट रखे थे। आपके देश में कब से ये गड़बड़ कर रहे थे? पांच में। क्या किया था इन्होंने? सबसे पहले बंग भंग, फिर 1906 में क्या बनवाई थी? मुस्लिम लीग, फिर 1909 में मार्ले मिंटो सुधार। क्या ये सच में सुधार थे? नहीं, ये आपको डिवाइड किया गया था हिंदू और मुसलमान। इन सब के चक्कर में कहीं ना कहीं मुसलमान हिंदुओं से बिल्कुल कट गए थे। महात्मा गांधी ने देखा ये सही टाइम है, इस टाइम हिंदू मुसलमानों को एक वापस एक प्लेटफॉर्म पे लाया जा सकता है। हम प्लेटफॉर्म पे पहले भी आए थे, याद करो 1916, लेकिन वहां कांग्रेस क्या गलती कर गई थी? खुद ही मान लिया कि ठीक है भैया इनकी सीट अलग। अब महात्मा गांधी ने कहा कि अगर मुसलमानों को अपने साथ जोड़ना है तो अब बेस्ट टाइम है, क्योंकि पूरी दुनिया के हेड के साथ बदतमीजी करने का मतलब अंग्रेजों की इमेज अब मुसलमानों की नजरों में गिरेगी और इसका फायदा उठाना चाहिए। इसीलिए महात्मा गांधी ने जब पूरी दुनिया में एक आंदोलन चला, क्या नाम था उसका? खिलाफत आंदोलन। ये पूरे दुनिया के देशों में चला। इसको चलाने के लिए आपके यहाँ भी कुछ लोग आए, भाई आपको समझाने कि आपके यहाँ मुसलमान हैं, आप भी चलाइए। तो उस जमाने में खिलाफत आंदोलन में जो अली बंधु और इस तरह के लीडर्स थे ना, इन्होंने कहा भाई हम नहीं चला रहे आंदोलन आंदोलन, हम अपने आप ही दुखी हैं अंग्रेजों से, हम क्यों आंदोलन चलाएं। गांधी जो कि एक हिंदू हैं, इन्होंने कहा नहीं हम आंदोलन चलाएंगे। यानी मुसलमान अपने आंदोलन के लिए शुरू में राजी नहीं थे, लेकिन किसने इसको प्रमोट किया? महात्मा गांधी। फिर बाकी सब मुसलमानों को लगा यार ये ठीक लीडर है, इन्होंने अपनी एक कमेटी बनाई, खिलाफत कमेटी, दिल्ली में, और उसको लीड करने के लिए महात्मा गांधी को पोस्ट दे दी। कितनी बड़ी बात है, खिलाफत कमेटी खलीफा को हटाए जाने के खिलाफ बनी है और उस खिलाफत कमेटी का मुखिया कौन है? एक हिंदू है। भाई सारा काम तो मुसलमानों का, लेकिन उस कमेटी का मुखिया कौन है? गांधी जी। इसका मतलब गांधी जी पहले देखो खेड़ा में, उससे पहले कहाँ थे? चंपारण में और अहमदाबाद। सबके दिलों में एक तरह से भाई बढ़िया इमेज बना ली। अब मुसलमानों के दिमाग में भी एक अच्छी इमेज बना ली महात्मा गांधी ने। यानी गांधी छा गए धीरे धीरे करके, नील पैदा करने वालों के मन में भी, जो मिल में काम करते हैं उनके मन में भी, जो बेचारे नॉर्मल किसान हैं, और अब मुसलमान। यानी गांधी ने अपना प्लेटफॉर्म पूरा मजबूत तैयार कर लिया। अब गांधी एक ऊंची छलांग लगा सकते हैं। कोई भी आदमी आते ही सोचे ना मैं हीरो बनूंगा तो बड़ा मुश्किल होता है, पहले आपको लोग जानते तो हो और हर तरीके के लोग। अब महात्मा गांधी ने एक बहुत बड़ी बात सोची जो उन्होंने बहुत पहले एक किताब में लिखी थी जब वो अफ्रीका में थे। गांधी इंडिया कब आए थे? उससे पहले 1909 में वो अफ्रीका रहे होंगे ना। तो उस जमाने में गांधी ने एक बुक लिखी थी गुजराती भाषा में, जिसका नाम था हिंद स्वराज। पेपर में पूछ लेते हैं ये कौन से ईयर की लिखी हुई है।
और किस भाषा में थी ये? गुजराती में। बाद में फिर ये हिंदी इंग्लिश में ट्रांसलेट कर ली गई। इस हिंद स्वराज में गांधी ने अफ्रीका में लिखा था कि अगर इंडियंस सिर्फ एक साल अंग्रेजों की हेल्प ना करें, उनको कोऑपरेट ना करें, सहयोग ना करें, तो एक साल में अंग्रेजों की अकल अपने आप ठिकाने आ जाएगी, क्योंकि इनके सारे नौकर चाकर जितने हैं वो सब इंडियंस हैं। भाई इनकी सेना में भारतीय ही तो हैं, विदेशी तो आ, आपके देश में पता है क्या हालत थी, एक विदेशी था तो तीन आपके इंडियन थे। अगर ये हजार हैं तो आप लोग कितने खड़े हैं? तीन हजार। सोचो ये तीन हजार नौकरी छोड़ दें तो ये हजार संभाल लेंगे देश? नहीं, ये हमारे कारण देश संभाल रहे थे, हम लोग इनकी हेल्प कर रहे थे। इनके डॉक्टर उस जमाने में जो इंजीनियरिंग पढ़ते थे, उस जमाने के लॉयर, सब कुछ तो हम ही थे। ये मुट्ठी भर थे, ये तो कुछ लाख ही तो होंगे और हम करोड़ों में, तो हमारी आबादी के कारण ये हम पे राज कर रहे हैं। गांधी ने कहा इंडियंस एक साल इनका काम धाम छोड़ दें तो ये भाग जाएंगे। बहुत अच्छी बात थी, लेकिन ये थोड़ा सा इंपॉसिबल लग रहा था, ऐसे कैसे कोई किसी देश को छोड़ देगा, अंग्रेज पागल थोड़ी ना है, वो मारेंगे पीटेंगे आपके ऊपर राज करेंगे। गांधी ने ये विचार जब रखा 1920 में, क्योंकि तब तक गांधी के पास एक प्लेटफॉर्म था और गांधी की बात सब सुनते थे। जैसे अभी तुम लोग हो, तुम्हारी बात कोई सुनेगा नहीं, तुम कोई भाषण दोगे ना कोई नहीं सुनेगा, सब हंसेंगे। लेकिन जिस दिन तुमने कुछ अचीव कर लिया, फिर तुम जहां जाओगे तो तुम्हारी बात सुनी जाएगी। तुम्हारे रिलेटिव्स, बेटा तुमने क्या पढ़ा था, कौन सी किताब पढ़ी थी, अपने भाई को बता दे बेटा, बुआ भी पूछ रही है, मौसी भी पूछ रही है, चाचा भी पूछ रहे हैं, पड़ोसी भी, क्योंकि तुमने एक फेथ गेन कर लिया। गांधी ने वो फेथ गेन कर लिया, लोगों को लगता था भाई ये ठीक काम करेगा आदमी। महात्मा गांधी ने 1920 में जब वो विचार दिया, जो किस बुक में लिखा था, तो बहुत सारे लोग तो आंख बंद करके गांधी की बात पे हाँ करने लग गए थे, क्योंकि तीन चार साल से गांधी अपना एक्सपेरिमेंट बढ़िया कर रहे थे और सक्सेसफुल थे। 1920 में गांधी ने कहा मैं एक आंदोलन चलाना चाहता हूं, असहयोग आंदोलन। जैसे तुम बैठे हो ना, ऐसे बैठक थी, और गांधी वहां के कोई लीडर नहीं थे, वहां का अध्यक्ष अलग आदमी था। गांधी जी खड़े हुए और उन्होंने कहा जी मैं पांच मिनट का एक थोड़ा सा अपना इंट्रोडक्शन, मैं क्या सोचता हूं, मैं क्या चाहता हूं बताना चाहता हूं। गांधी स्टेज पे आए, बाकी सबने सुना, तो आधों ने तो आंख बंद करके कह दिया जो ये आदमी कह रहा है ना उसको मान लो, ये ठीक कह रहा है, इसके सारे एक्सपेरिमेंट फेल आज तक नहीं हुए। पांच काम कर लिए थे अब तक बड़े बड़े, क्या क्या? चार काम। चंपारण सक्सेसफुल था, अहमदाबाद, खेड़ा और खिलाफत। तो सोचो इसके साथ मुसलमान भी हैं, नॉर्मल किसान भी है, चंपारण वाले नील वाले भी हैं और मजदूर भी हैं, तो पूरी बेल्ट इसके साथ है, इस आदमी के साथ। अब इसने कहा कि मैं चाहता हूं कि हम लोग अंग्रेजों का सहयोग ना करें। तो पूछा क्या करें इसके लिए? कहा इनके जितनी सरकारी चीजें हैं, तब तो सरकारी तो होती थी, तब प्राइवेट संस्थान थोड़ी ना थे आपके देश में, सारी सरकारी चीजों का त्याग कर दो। तो कहा भाई क्या ऐसे क्या त्याग करें? स्कूल जाना बंद कर दो, इनके स्कूलों में जाओ ही मत, जब खाली पड़े स्कूल होंगे तो कहां से चलाएंगे, ना इनके स्कूल में जाओ ना कॉलेज में, यानी ये स्टूडेंट्स को करना है। फिर कहा कि इनकी जॉब्स जितनी हैं, चाहे आप क्लर्क हैं, आप पुलिस में हैं, आप कोई भी काम करते हैं, आप वो सब त्याग दो, यानी जो लोग वर्किंग क्लास है ये काम छोड़ दो। तीसरा, जितने लोग कोर्ट में हैं, क्योंकि ये तो आईपीसी कब से बनाए बैठे थे, तो बहुत सारे लोग हमारे वकालत नहीं पढ़ते थे उस जमाने, बताया होगा वकालत का बड़ा जैसे क्रेज होता है ना, वो क्रेज था। तो कहा जितने वकील हैं, जितने लोग वकालत करते हैं, ये सब छोड़ दो।
जब ये एक साल तक तुम नहीं करोगे ना, इनकी अकल अपने आप ठिकाने आएगी और ये चले जाएंगे। इस बात पे कुछ लोगों ने क्वेश्चन मार्क उठाया कि गांधी जी अगर नहीं गए तो, और एक साल तक जो लोग अपना घर छोड़ के बैठेंगे उनकी रोटी कौन चलाएगा। तो गांधी जी ने कहा भी देश के हित के लिए ये तो करना पड़ेगा, अब आप कैसे क्या करोगे वो आप देखो। इस बात से जब कुछ लोग असहमत हुए तो इसकी दूसरी मीटिंग करनी पड़ी। जैसे एक मीटिंग की गई सितंबर में, लेकिन सबको राजी नहीं कर पाए गांधी, कुछ लोग एंटी थे, उनमें अपने सर छोटू राम थे, कई बड़े बड़े आदमी थे। फिर इसकी दोबारा मीटिंग की गई दिसंबर में 1920 में। इस बार महात्मा गांधी ने सबको कन्विंस कर लिया, और जो कन्विंस नहीं हुए ना वो कांग्रेस छोड़ के ही चले गए, उन्होंने कांग्रेस का ही त्याग कर दिया, क्योंकि आप जानते हैं 19 के बाद तो गांधीवादी कांग्रेस चलेगी पूरी। तो इस सन के लास्ट तक आते आते ये कंफर्म हो गया कि भैया किसकी चलेगी कांग्रेस में, गांधी की। एक खास बात, वैसे इस आंदोलन को 1 अगस्त 1920 को शुरू करना था, लेकिन 1 अगस्त को जिस दिन ये स्टार्ट करना था ना, आपके सबसे बेस्ट लाल बाल पाल में से जो बड़े लेवल के लीडर थे बाल गंगाधर तिलक, इनकी डेथ हो गई। 1 अगस्त 1920 को तिलक की डेथ हो गई, और इनकी डेथ के कारण फिर ये कहा गया कि आंदोलन थोड़े दिन बाद स्टार्ट करते हैं, और इनके नाम पे पैसा इकट्ठा किया गया, चंदा, और बहुत लोगों ने दान दिया। आप विश्वास नहीं करोगे, आज भी बहुत बड़ी बात होती है करोड़ रुपया। 1920 से आज तुम 2023 में बैठे हो, 100 साल से पुरानी बात है। 1 करोड़ रुपया बहुत जल्दी इकट्ठा हो गया। उस टाइम कितनी गरीबी थी, 1920 में लोग गरीब थे बिल्कुल, घरों में पैसे नहीं थे, लेकिन खुल के इतना दान आया कि तिलक कोष 1 करोड़ रुपए का इकट्ठा हो गया, जिसको कांग्रेस ने फिर आगे जाके अपने आंदोलनों में यूज किया। तो लाल बाल पाल में से तिलक की डेथ कब हुई है, कौन से आंदोलन की स्टार्टिंग है ये? असहयोग आंदोलन स्टार्ट हुआ, लेकिन फिर वही है कि बहुत लोग कन्विंस नहीं हुए, जिसके चलते कितनी बैठकें करनी पड़ी, दो, एक सितंबर में और एक दिसंबर। जो लोग सितंबर से दिसंबर नहीं माने, क्या किया उनको, <coughs> या तो कांग्रेस का क्या कर गए वो, या फिर कन्विंस हो गए, एक ही चीज हो पाई। इसलिए बहुत सारे लोगों ने कांग्रेस का त्याग कर दिया था। किस ईयर तक आते आते महात्मा गांधी की बात मान के ये जो स्टूडेंट्स थे, देखो इनमें भगत सिंह भी थे। भगत सिंह का बर्थ ईयर कौन सा है? 1907। और चंद्रशेखर आजाद का, आज आजाद से जुड़ा कोई दिन है ना, 1906 में पैदा हुए थे आजाद, एक साल का फर्क है बस। आजाद दिखने में मैच्योर थे, भगत सिंह से सिर्फ एक ही साल बड़े थे, ज्यादा एज गैप नहीं था दोनों में। 1907 का लड़का 1920 में कितने साल का रहा होगा? तेरह, तेरह चौदह साल किशोरावस्था। ये भगत सिंह, आजाद टाइप के, राजगुरु टाइप के जो उस समय बच्चे थे ना, ये इन सबने गांधी जी की बात मान के क्या छोड़ दिया? <coughs> स्कूल का त्याग कर दिया। देखो इसके बाद अगली चीज क्या थी, क्या छोड़ी गई? <coughs> नौकरियां। और वकीलों ने क्या छोड़ दिए? देखते देखते एक साल निकल गया। कब से कब तक? <coughs> 21 से 22 आ गया, फरवरी 1922। भीड़ गुस्से में थी। इस भीड़ ने एक दिन ऐसी घटना घटी फरवरी 1922 में, आप लोगों ने सुनी भी होगी।
चौरा चौरी सुना ये? एक जगह थी जहां 22 पुलिसकर्मियों को हमने जिंदा जला दिया। भारत की भीड़ ने कितने आदमी मार दिए? <coughs> 22 पुलिसकर्मी। जब ये जिंदा जला दिए ना, तो कांग्रेस के सिर पे सारी बात आ गई। और कांग्रेस मतलब एक आदमी था, कौन? गांधी को कहा कि भाई तुम्हारी वजह से लोग हिंसक हो गए। और गांधी ने कहा ठीक है भाई मेरी गलती है। गांधी ने, ये घटना है फरवरी के स्टार्टिंग की, मिड आते आते फरवरी का, ये कहा कि आंदोलन वापस लेता हूं। कौन सा? हाँ, असहयोग आंदोलन वापस ले लिया। अब तुम सोचो गांधी का तो एक बस जबान लगी इस बात में कि असहयोग आंदोलन वापस, लेकिन सोचना जिन्होंने स्कूल छोड़ दिया था कितने साल से, उनका एक साल पीछे गया। उनके माँ बाप ने कितना उनको कोसा होगा, डांटा होगा, माँ बाप ने तो कहा नहीं होगा स्कूल छोड़ने के लिए, स्टूडेंट्स की मर्जी थी। इस टाइम कितने स्टूडेंट्स के मन से गांधी उतर गए, उनमें से एक लड़का कौन था कि गांधी जी ने ये क्या किया, भाई ये तो रिस्क लो, इतनी दुनिया को तुमने रिस्क पे रखा, सबकी लाइफ बर्बाद कर दी, कितने लोगों ने जॉब छोड़ी। अब जब वो जॉब पे दोबारा जाएंगे तो मालिक कहेंगे आ गई अकल ठिकाने, इतनी आसानी से जॉब पे थोड़ी ना रखेंगे, रोज उनको एक टॉन्ट सुनना पड़ेगा। जो वकील वापस जाएंगे उनके ऊपर भी लोग हंसेंगे। तो एक तरह से गांधी ने सबका मजाक उड़वा दिया, ऐसा बहुत लोगों को लगा। और गांधी का मर्डर हो सकता था 1922 में, ये एक फैक्ट है, सच बात है। गांधी के ऊपर मुकदमा चला के सेफ रखने के लिए कहाँ ले गए, तभी गांधी जी जिंदा बचे थे, नहीं तो बहुत लोग गांधी जी का विरोध करके कि गांधी को ही मार देते हैं, ये इसने गलत डिसीजन लिया। अब इस टाइम जब गांधी जी जेल में चले गए तो कांग्रेस में फूट पड़ गई और कांग्रेस के कुछ लोगों ने कहा देखा हम पहले ही कह रहे थे ना गांधी गलत बात लेके आया, कुछ ने कहा नहीं गांधी जी बिल्कुल ठीक हैं और ऐसे एक्सपेरिमेंट में गलतियां तो होती ही हैं। तो महात्मा गांधी के ऊपर कांग्रेस के दो दल बन गए, एक तो पुरानी ही कांग्रेस जिसने कहा कोई बात नहीं गांधी जी जेल में है तो कोई दिक्कत नहीं, हम रचनात्मक काम करेंगे। तो हम क्या करेंगे, हम लोगों को सरकारी स्कूलों में मतलब जैसे एक्स्ट्रा चीज़ें पढ़ाएंगे और बागवानी की तरफ ले जाएंगे, कुछ इस तरह के काम जिससे किसी का नुकसान ना हो। ये पुरानी सोच वाले लोग थे। लेकिन अब कुछ नई सोच वाले लोग आ गए थे जो कह रहे थे गांधी ने गलत किया है और गांधी के डिसीजन से हम खुश नहीं हैं। ये लोग लाल बाल पाल नहीं हैं, लेकिन ये भी एक तरह के क्रांतिकारी हैं। इन लोगों ने कहा हम एक नई पार्टी बना रहे हैं। कौन सी पार्टी? हम अपना खुद का राज करेंगे, हम हैं कांग्रेस लेकिन थोड़ा सा अलग हटके काम करेंगे। इन लोगों ने कहा, गांधी जी ने कहा था कोई इलेक्शन वगैरह में हिस्सा मत लेना, इन्होंने कहा इलेक्शन में हिस्सा लेंगे और अंग्रेजों की नाक में दम करने के लिए ना पावरफुल पोस्ट पे बैठेंगे, क्योंकि हम मजदूरों की, गरीबों को तो डंडे मार के भगा देते हैं। ये जैसे किसी को भी सरकार का विरोध करना है, आप कितनी बार देखते नहीं हो जब विरोध करना होता है, अगर बेरोजगार विरोध करते हैं सरकार का कुछ नहीं बिगड़ता, वो डंडे मारते हैं भगा देते हैं। लेकिन अगर विरोध देखना ये सफाई कर्मचारी कर दे और शहर में गंदगी ना उठाएं तो दो से तीन दिन में देखा इनके ऊपर से दबाव आ जाता है कि भैया क्या हो रहा है, ये इनकी हड़ताल खत्म करवाओ। इससे ये समझो कि जिसके हाथ में पावर है, जो सरकार का कुछ भी काम करता है, अगर वो कहता है कि मेरी बात मानी जाए तो सरकार को दो चार दिन आगे पीछे सुनना पड़ता है। अब आपके हाथ में कोई पावर नहीं है, आप कहीं जाके धरना कर रहे हैं, सरकार का कुछ नहीं बिगड़ता, दो दो डंडे मारेंगे भगा देंगे, क्योंकि आप सरकार का कुछ कर ही नहीं रहे हैं। लेकिन अगर सरकारी कर्मचारी कह दे कि मैं काम नहीं करूंगा, पूरे देश की सरकारी कर्मचारी कहे हम काम ही नहीं करेंगे, तो सरकार का चक्का जाम हो गया। अब उसको सुनना पड़ेगा कि लोग क्या कह रहे हैं। इसलिए आप देखो जब लोग नौकरियों में बैठे हुए अगर हड़ताल करते हैं या इस तरह, तो सरकार थोड़ा सा तवज्जो देती है। लेकिन कोई बेरोजगार अपने धरने लगा रहे हैं, टेंट लगा रहे हैं, सरकार को फर्क नहीं पड़ता। इन लोगों ने ये बात समझी इन्होंने कहा पावर में बैठ के सरकार के खिलाफ काम कर सकते हैं, पावर से बाहर है ना हमारी कोई नहीं सुनेगा। और स्वराज दल ने इलेक्शन में उस जमाने में विधान परिषद में हिस्सा लिया और ये जीत भी गए। फिर बहुत लोगों को लगा यार ये ठीक कह रहे हैं, कांग्रेस गलत कर रही है, रचनात्मक कार्य करते रहो, तुम्हें कौन देख रहा है, तुम साइड में बैठे रहो, कोई पूछेगा भी नहीं। आप देखो किसानों ने जब ये अपना आंदोलन किया, बिल्कुल तुम्हारे सामने की बात है, किसानों ने क्या किया, नहीं कैसे कहाँ दिया, कहीं साइड में कोने में या रोड ब्लॉक कर दिया? रोड ब्लॉक किया तो पड़ा ना फर्क, लोग परेशान हुए, दुखी हुए, तो लोगों ने फिर अ, सरकार के ऊपर प्रेशर बनाया। जैसे किसी भी इस तरह के आदमी को सरकार क्या कहती है, जब इन्होंने शुरू किया ना तो मुझे याद है सरकार ने कहा था आप यहाँ मत बैठो, दिल्ली में वजीराबाद के पास एक खाली पड़ा एक ग्राउंड, आप वहां चले जाओ। अगर ये वहां बैठ जाते कोई सुनता इनकी, पड़े हुए हैं साइड में, मरते रहो भूखे, कौन सुनेगा। जीटी रोड जाम कर दिया तो भैया सारा ट्रैफिक रुक गया, इंडस्ट्रियल एरिया बिल्कुल ब्लॉक हो गया, जहां से करोड़ों रुपए के संसाधन रोज बाहर निकलता था प्रोडक्ट। इन सब चीजों का फर्क पड़ता है, इन सबसे दबाव बनता है। महात्मा गांधी की बात जो ये लोग मान रहे थे ना, गांधी तो जेल में बैठे हैं, इससे किसी पे दबाव नहीं पड़ा। किसने दबाव बनाया? बहुत बढ़िया, सब लोगों को लगा शायद कांग्रेस अब आगे यही बन जाएगी, लेकिन ये बदकिस्मती कह लो भारत की या स्वराज दल की, इसमें सबसे बड़े लीडर थे सी आर दास, चितरंजन दास, मोतीलाल नेहरू, एक दो और थे, एन सी केलकर, तीन बहुत बड़े नाम में ये लिया जाता है, एन सी केलकर। इनमें से तीनों ने बहुत ताकत से मेहनत करके दम लगा के अपना एक जगह बना ली, लेकिन स्वराज दल लंबा नहीं टिका। तेईस में बना था चौरा चौरी के बाद, पच्चीस में सी आर दास की डेथ हो गई। सी आर दास की डेथ हो गई तो दल कहीं ना कहीं कमजोर पड़ गया। इस बीच में गांधी जी वापस आ गए। गांधी जी को तो कुछ दिन बस सेफ्टी के लिए तो रखा था। गांधी जी चौबीस में वापस आए और आते ही गांधी जी को कांग्रेस ने अपना अध्यक्ष बना लिया। पूरे इतिहास में <coughs> सॉरी, गांधी सिर्फ एक बार अध्यक्ष बने हैं। कब, कहां था ये? <coughs> बेलगांव में। <coughs> आज बेलगांव कहां पड़ता है? कर्नाटक। सिर्फ एक बार गांधी अध्यक्ष बने पूरी इतनी लंबी हिस्ट्री में। 1924 जब कहां से निकल के आए थे? गांधी की किस्मत अच्छी थी कि ये दल अपने पैर नहीं जमा पाया। कौन मर गया, कौन, किसकी डेथ हो गई? दास की डेथ होते ही मोतीलाल नेहरू जी को लगा यार मैं अकेला क्या करूंगा, वापस से किसमें चले गए सारे लोग? कांग्रेस। और इस तरह से कांग्रेस फिर से लीडर बन गई। लेकिन 1925 में कांग्रेस ने थोड़ा अलग हटके काम किया। फर्स्ट इंडियन वुमेन, पहली बार एक भारतीय महिला जिनका नाम क्या था? सरोजिनी नायडू। यही तो सिर्फ एक बार पहली बार बनी थी, उसके बाद तो खैर हंसा मेहता वगैरह कई बनेंगी, दो तीन, नलिनी सेन गुप्ता वगैरह। सरोजिनी नायडू बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत पढ़े लिखे घर परिवार से हैं, बंगाल साइड से। इंग्लिश में उस जमाने में पोएम्स लिखती थी, तो आप सोचो कितनी पढ़ी लिखी और काबिल औरत होगी। ये पहली भारतीय महिला है जिसको कांग्रेस ने अपनी क्या बनाया? अध्यक्षा। इससे पहले एनी बनी थी 1917 में, लेकिन वो तो विदेशी थी ना, आयरलैंड की थी। ये पहली बार इंडियन लेडी बनी, और कहां बनी ये? कानपुर। ये ध्यान रखना, अपने वाली बनी है कानपुर में, जबकि एनी कहां बनी थी? कलकत्ता में। एनी कलकत्ता में बनी थी, वो पढ़ा लिखा शहर था, आपकी कानपुर में बनी है। इसके बाद कांग्रेस को ना कुछ बहुत बढ़िया काम नहीं मिला, लेकिन गांधी जी की किस्मत तेज है, अब फिर कोई ना कोई बढ़िया काम इस तरह का मिल जाएगा। 1927 में आपके यहाँ एक कमीशन की नियुक्ति हुई। कौन सा कमीशन?
साइमन कमीशन। इस कमीशन में कितने लोग आने वाले थे? सात। सातों क्या थे? अंग्रेज। और वो हंड्रेड परसेंट रिपोर्ट हमारे लिए नेगेटिव लिखते हैं, हमें पहले से पता था। इसका विरोध करने के लिए सब एक स्टेज पे आ गए और उस स्टेज में हमारा एक बहुत बड़ा लीडर, लीडर कौन था वो? लाला लाजपत राय। ये लाठी चार्ज में मारे गए, जिसका बदला कांग्रेस ने नहीं लिया। उसका बदला भी किसने लिया? भगत सिंह। भगत सिंह ने एक पार्टी नहीं बना दी थी अपनी, H S R A, Hindustan Socialist Republican Association. अब सोचो, साइमन कमीशन ने पूरे देश को वापस से एक प्लेटफॉर्म पे लाके खड़ा कर दिया। इसमें गरम नरम, H S R A, H R A सब इकट्ठे थे। तो यहाँ पे महात्मा गांधी को दिख रहा था कि अब कुछ बड़ा करना पड़ेगा ताकि लोग मेरी बात सुने वापस, कांग्रेस की बात सुने। इसीलिए महात्मा गांधी जैसे बड़े लीडर्स ने बहुत ज्यादा सोच समझ के प्लान किया और एक रिपोर्ट निकाली गई जिसका नाम है नेहरू रिपोर्ट। नेहरू रिपोर्ट। इस रिपोर्ट पे कोई राजी नहीं हुआ, सबको पता था ये रिपोर्ट हमारे काम की नहीं है। लेकिन महात्मा गांधी ने कहा अंग्रेजों को, अगर ये रिपोर्ट आपने हमारी एक साल में लागू नहीं की, अट्ठाईस में निकाली, उनको पता था लागू नहीं करेंगे, अगर आपने एक साल में लागू नहीं की तो फिर हम बड़ा स्टेप लेंगे। अब सारे देश को लग रहा है कौन सा बड़ा स्टेप लेंगे, सबका ध्यान बड़े स्टेप पे। गांधी ने यहाँ अपनी लास्ट जो एक बढ़िया होता है ना कि भाई दोबारा से कैसे एंट्री हो, इकतीस दिसंबर 1929, लाहौर, सर्दियों का दिन था, रावी नदी के तट पर एक बड़ी भीड़ इकट्ठी थी और यहाँ के अध्यक्ष गांधी नहीं थे, क्योंकि गांधी तो बस एक बार अध्यक्ष बने हैं, यहाँ पे अध्यक्ष थे जवाहरलाल नेहरू। ठीक एक साल पहले जो नेहरू रिपोर्ट आई थी ना, वो इनकी नहीं थी, वो इनके पिताजी की थी, मोतीलाल नेहरू। बाप बेटा दोनों इंपॉर्टेंट कैरेक्टर हैं। 28 में पिताजी की रिपोर्ट और 29 में बेटे का अध्यक्ष बनना। यहाँ नेहरू अध्यक्ष हैं और अध्यक्ष के साइड में गांधी जी आए और गांधी जी ने कहा कि हमने बहुत वेट कर लिया और अब समय आ गया कि हम लोग जो है स्ट्रिक्ट होकर एक्शन लें। और नेहरू ने यहाँ एक वर्ड यूज किया था कि हमें अपने देश के लिए अब क्या चाहिए, पूर्ण स्वराज। ये क्यों इतने स्ट्रिक्ट हुए हैं आपको बता दूं, इसके पैरेलल में क्या सीन चल रहा था, पूरे देश के नौजवान लड़कों की नजर थी एक नए उभरते हुए लड़के पर, भगत सिंह। भगत सिंह ने अपनी खुद की गिरफ्तारी दी थी और ये गिरफ्तारी 1929 के स्टार्टिंग की है, ये तो एंड में ये बात कर रहे हैं ना, इससे पहले अप्रैल के आसपास भगत सिंह ने अपनी गिरफ्तारी दे दी। वो केंद्रीय असेंबली लोकसभा में बम फेंका था ना, 1929 में भगत सिंह लोगों के लिए एक इंपॉर्टेंट कैरेक्टर बनके उभर रहे थे। अखबार इनके बारे में लिखते, स्टार्टिंग में तो खैर कुछ नहीं, लेकिन बाद में इनकी सारी केस नहीं खुले, वो लाहौर षड्यंत्र केस जिसमें इन्होंने किसका मर्डर किया था, सैंडर्स का। फिर वो अखबारों में छपे, फिर तू तू मैं मैं जज के साथ, जैसे अंग्रेजी में बात करना, अपनी बात को बहुत तरीके से रखना, सिस्टमेटिक। हमारे इंडियंस की तो ये हालत थी, पेशी में भी वो बेचारे कहाँ पे जाते थे कि हम क्या बोलेंगे। ये लड़का पढ़ा लिखा था ना, इसको अंग्रेजी में दिक्कत थी ना इसको तर्क देने में दिक्कत थी, हर चीज़ के इसके पास आंसर थे। तो जब ये इस तरह की बातें बोलता था ना, तो अखबार लिखने वाले वहां बैठते थे, आके जहां जजमेंट होती वो लिख देते। तो इनको रोज रोज कहीं कहीं कॉलम में जगह मिलने लगी, धीरे धीरे लोग इनको पढ़ने लगे और लोगों को लगा यार ये अच्छी बातें करता है लड़का, ये समझदार है। तो लोगों का झुकाव धीरे धीरे किस तरफ हो चला, भगत सिंह की तरफ। इस बात से किसको डर लगने लग गया?
कांग्रेस को कि भैया पूरे देश का झुकाव भगत सिंह की तरफ दिख रहा है। अब भगत सिंह की तरफ झुकाव है तो कॉमन सेंस है कि कांग्रेस से हट जाएंगे, और ऐसा तो हमेशा से होता है, जब कोई दूसरी पार्टी ताकतवर है तो पहली पार्टी खत्म हो जाती है। अब कांग्रेस को भगत सिंह की तरफ झुकने से ज्यादा इंपॉर्टेंट कुछ टर्म यूज करना पड़ेगा ताकि लोग ना झुके। वो शब्द क्या हो सकता है? ये वर्ड इस्तेमाल किया गया। अब सारे देश का ध्यान हो, पूर्ण स्वराज मतलब पूरा हमारा ही राज, तो ये तो बहुत बड़ी बात है। यानी यहाँ से लोगों का ध्यान डाइवर्ट करके यहाँ ले गई कांग्रेस। ये सब चालाकी पहले भी थी, आज भी है। अगर आप सोच ना पहले के लोग बड़े शरीफ थे, ये लड़ते थे, ये जैसे आज लड़ते हैं ना, अभी कुछ दिन पहले एक वीडियो वायरल थी, उसमें मेयर के पद के लिए लात मुक्के और धड़ा, दिल्ली में देखा तुम लोगों ने, उनको शर्म थोड़ी ना आ रही है। एक दो साल पहले मुझे याद है एम पी एम एल एस की कोई बैठक थी, कहाँ पे, यूपी पता नहीं बिहार कहाँ की थी, वीडियो याद नहीं, वो भी वायरल हुई। उसमें एक थप्पड़ एक ने मारा एमएलए ने एमपी को, फिर एमपी ने एमएलए, फिर लात नीचे। अच्छा आसपास वाले ना एक्टिंग कर रहे होते छुड़ाने की, छुड़ा नहीं रहे होते, वो मजे ले रहे होते हैं सब। देखा है तुम लोगों ने? भाई ऐसे छुड़ाना कितना बड़ा काम थोड़ी ना है, लेकिन वो ऐसे कर रहे थे बस कि अच्छा पिट ले, क्योंकि दिल से वो भी उनसे नफरत ही करते होते हैं। ये जो ये चीजें हैं, तुम्हें लगता होगा आज आज नहीं है, ये तब भी थी जब ये लाल बाल पाल अलग हुए थे ना, तो कुर्सियां उठा उठा के फेंकी थी, किसी का सिर फूटा था, किसी का माथा, क्योंकि इतना भाई जब क्लैश होगा तो वो हमेशा इसी तरीके से सामने आएगा। तो यहाँ भी अब लोगों को रोकना है इनकी तरफ जाने से, तो कौन सा वर्ड इस्तेमाल किया गया? और फिर धीरे धीरे आप जानते हैं भगत सिंह, राजगुरु, सुखदेव की वो फांसी, फिर ये कुछ कर नहीं पाएंगे, और इनके बाहर सिर्फ एक आदमी इस पार्टी का बड़ा रहेगा जिनका नाम है चंद्रशेखर आजाद। लेकिन एक अकेला आदमी क्या कर लेगा? और वो बेचारे कई बार जैसे ना आदमी कोशिश तो बार बार कर सकता है, लेकिन हर बार फेलियर मिले तो दुख होता है, और फेलियर भी दोस्त जब साथ के मारे जाएं। आजाद 1924 में अपनी पार्टी बना रहे थे ना, एच आर ए, पहले नहीं बनी थी अशफाक उल्ला खान वगैरह, फिर उन्होंने काकोरी में वो कांड जिसको अंग्रेज कांड कहते थे, ट्रेन लूटी, सारे ही तो पकड़े गए थे, एक आजाद को छोड़ के या तो फांसी पे या फिर काला पानी, कोई नहीं बचा था उस पार्टी का, सबको इन्होंने कहीं ना कहीं गड़बड़ कर दिया था। चलो एक बार का फेलियर आदमी फिर कोशिश कर लेगा। 1928 में फिर दूसरी पार्टी एच एस आर ए, लेकिन इस बार भगत सिंह, राजगुरु, सुखदेव फांसी पे गए, मतलब सारे लोग पकड़े गए। तो फिर आजाद को फील हुआ कि यार ये तो मतलब सारा खेल ही बिगड़ गया, जैसे आदमी कितनी बार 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 कोशिश करे, और चलो फिर भी तीसरी बार भी ये कोशिश करते, लेकिन फिर अल्फ्रेड पार्क में आप जानते हैं इनका इनको खुद को शूट करना पड़ा, क्योंकि किसी ने इनकी मुखबिरी कर दी थी कि वहां वहां वो छिपे हुए हैं, केस इनके ऊपर थे ही। यहाँ कांग्रेस स्ट्रांग होती जा रही है और यहाँ इनके दल अब क्योंकि आदमी नहीं है, आदमी नहीं है तो काम कौन करेगा। पूर्ण स्वराज के बाद तो गांधी जी की इतनी वाहवाही हुई कि गांधी जी ने सोचा अब टाइम है कोई बड़ा आंदोलन चलाने का, और इसीलिए 1930 में महात्मा गांधी ने कौन सा सविनय अवज्ञा आंदोलन, जिसे इंग्लिश में कहते हैं civil disobedience movement, CDM, civil disobedience movement. अब महात्मा गांधी कुछ नया ही विचार लाए, वहां वो लड़के अपना वहां बंद हैं जेल में, वो तो कुछ कर नहीं पा रहे हैं, आजाद और ये सब एक तरह से इनएक्टिव मोड पे हैं। इस टाइम गांधी जी ने कहा हम नया आंदोलन चला रहे हैं विद ड्यू रिस्पेक्ट। हिंदी की एप्लीकेशन याद है, सविनय निवेदन यह है, इंग्लिश में विद ड्यू रिस्पेक्ट, हम आपकी रिस्पेक्ट करते हैं लेकिन आज्ञा नहीं मानेंगे, आपने जो गलत रूल बनाया ना इनको तोड़ेंगे, बदतमीजी नहीं करेंगे, विद ड्यू रिस्पेक्ट पर आपकी गलत बातों को हम नहीं मानेंगे। आ, हिंदी में, इंग्लिश में नाम क्या हुआ, सिविल डिसओबीडियंस मूवमेंट। भाई योर ओबीडियंटली नहीं लिखते थे, योर्स ओबीडियंटली, तो यहाँ डिसओबीडियंस यानी हम आज्ञा नहीं मानेंगे, पर बहुत तरीके से सलीके से, कोई मारकाट नहीं मचाएंगे। और गांधी ने कहा इसकी शुरुआत मैं करूंगा, सारा प्लान गांधी का है। अब आप सोचो गांधी को बहुत बड़ा प्रोजेक्ट इसलिए भी लॉन्च करना पड़ रहा है क्योंकि धीरे धीरे लोगों का ध्यान किस तरफ जा रहा है, वो जो जेल में बंद है कि वो क्या कह रहे हैं, तो उस ध्यान को अपनी तरफ लाने के लिए गांधी ने बहुत बड़ा बढ़िया एक अच्छा आंदोलन सोचा। और इसमें गांधी ने लिस्ट बनाई, एक मैं चलूंगा और मेरे पीछे अठहत्तर लोग हैं, इनके बाकायदा नाम लिखे गए। इसमें एक अमेरिकी भी था, वेब मिलर करके, कि भाई ये अट्ठारह लोग इस दिन इतने बजे यहाँ से एक तरह की बड़ी यात्रा, और सब कुछ प्लान्ड था, इस गांव में रुकेंगे, यहाँ रुकेंगे, यहाँ स्टे होगा। इस तरीके से महात्मा गांधी ने बहुत सिस्टमैटिक तरीके से पूरा प्रोजेक्ट पहले से कागजों में उतार लिया था कि भाई हम लोग चलना शुरू करेंगे बारह मार्च को यहाँ से उन्नीस सौ तीस में, और फिर हम लोग चलते चलते रोज दस मील कवर करेंगे। दस मील, एक मील में किलोमीटर से ज़्यादा डिस्टेंस कवर हो जाता है, तो रोज दस मील का मतलब सुबह चल लेंगे पाँच छः किलोमीटर, शाम को फिर पाँच छः, तो ज़्यादा भी नहीं है अगर देखा जाए। तो महात्मा गांधी ने कहा हम रोज के दस मील चलेंगे, और इस दस मील के बाद पहले ही भाई यहाँ से चलना शुरू कर रहे हैं, दस मील पे ये गाँव पड़ेगा, फिर दस मील पे ये गाँव, फिर ये। अभी तुमने राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा देखी, सब कुछ प्री प्लान था ना भाई, वहां रुकेंगे, याद है पहले से सारा टेंट वेंट गाड़ देते थे, भाई यहाँ इससे मिलेंगे, ये होगा। ऐसे ही महात्मा गांधी की सब चीजें प्लान्ड थी, बस फर्क इतना था आजकल टेक्नोलॉजी का जमाना है, तब इतना टेक्नोलॉजी की अकल नहीं थी, तो लोग जबान से कि भाई वहां गांधी जी पहुंचेंगे, तो पहले ही वहां पूरा रेला पहुंच जाता था कि गांधी जी आने वाले हैं। बारह मार्च को चलना शुरू हुए और पूरा प्लानिंग थी कि हम लोग पांच अप्रैल को पहुंच जाएंगे, जो हमारा टारगेट है। टारगेट स्टार्ट होना था गांधी के एक आश्रम से। आप सबको पता होगा गांधी आश्रम में रहते थे। ये आश्रम क्या होता था, आश्रम गांधी जी ना डेवलप करवाते थे। इसमें ये जैसे चारों तरफ मिट्टी की दीवार हो गई, ऊपर झुग्गी झोपड़ी पे नहीं वो सरकंडे वगैरह डाल देते हैं इस तरह के, और ऐसे ऐसे बहुत सारे। इनके आश्रम में कोई भी रह सकता था, बशर्ते स्ट्रिक्ट रूल था, ऐसे नहीं जाके पढ़ के अपने खा के सो गए हैं। यहाँ पे काम करना पड़ता था, रोज सुबह साढ़े तीन बजे उठना है, तो तुम सोचो कि काम चोर जाएंगे तो काम चोर नहीं जा सकते थे। साढ़े तीन बजे उठ के फ्रेश फ्रेश होके चार बजे सब लोगों को जैसे एक जगह बैठा लेते थे, फिर वहां जाप वाप करते, जैसे मेडिटेशन वगैरह करते, एक दो घंटे एक्सरसाइज करवाते। फिर उसके बाद सब लोगों को काम, जैसे इतने सारे लोग रहेंगे तो खेती बाड़ी भी करनी पड़ेगी, भाई खाना पीना कहाँ से आएगा, गाय बंधी हुई हैं, भैंस बंधी हुई हैं, उनके कामकाज हैं। फिर उसके बाद चरखा कतवाते सबसे, पूरे दिन इनको इन्वॉल्व रखते थे। बहुत लोग अपनी खुशी खुशी आश्रमों में जाके रहा करते थे। ठीक है, तो ये जैसे इन्होंने बहुत सारे आश्रम बनाए, महात्मा गांधी खुद भी आश्रम में ही रहते थे, किसी किले या महल में नहीं रहते थे ये। तो यहाँ एक आश्रम था साबरमती आश्रम, साबरमती, कई आश्रम हैं गांधी के। सबसे पहले आती कोचरब आश्रम। कोचरब इनका दोस्त था, उसने कहा यार पैसे वाले, भाई जो आदमी खुद पैसे वाला है उसके यार दोस्त भी तो अमीर ही होंगे ना। कोचरब ने एक जमीन दान दी कि यार तू यहाँ रह ले, तू यहाँ काम कर आराम से। अच्छा वो इलाका क्या था, वो थोड़ा फालतू टाइप का इलाका रहा होगा, वहाँ ना पानी भरता था, वहाँ मक्खी मच्छर ज्यादा थे, तो वहाँ फिर बीमारियां फैल जाएंगी। तो इन्होंने कोचरब आश्रम में आश्रम तो बना लिया कोचरब की जमीन पर, पर वहाँ टिके नहीं। फिर ये आगे चले गए साबरमती आश्रम। साबरमती से चलना टारगेट बनाया और कहाँ तक था आपने सुना हुआ है सब लोगों ने, दांडी, या इसी को कहते हैं डांडी, तभी तो उसको दांडी मार्च कहा जाता है, मतलब पैदल चलना, पैदल मार्च। यहां से यहां तक का सफर था बहुत लंबा, कितना था ये, दो सौ चालीस मील, किलोमीटर में कहें तो तीन सौ नब्बे किलोमीटर्स। यहां पहुंचना था पांच अप्रैल को। रोज के दस मील चलेंगे तो दो सौ चालीस मील कवर करने में चौबीस दिन लग जाएंगे। तो कितने दिन तक चले ये?
बारह मार्च से चौबीस दिन गिनोगे तो पाँच अप्रैल अपने आप आ जाएगा। पाँच अप्रैल की शाम को इनकी यात्रा खत्म हुई और जहाँ यात्रा खत्म होनी थी वहाँ पहले से हजारों लोग थे, टेंट वेंट गार्ड रखा था, भाई खाना पीना जहाँ रुकेंगे ठहरेंगे इतने लोग। जैसे कांवड़ नहीं आती हमारे यहाँ, जब कांवड़ वाले आते थे ना पहले से सारा अरेंजमेंट, ऐसा अरेंजमेंट मान लो लोग किए रखते थे। पाँच अप्रैल को शाम को यहाँ सब रुके और अप्रैल और मार्च का महीना बहुत ठंड का नहीं होता, तो नॉर्मल टेम्परेचर होता है, किसी को जैसे कहीं सोना है तो उसको कोई रजाई गद्दे नहीं चाहिए बहुत ज़्यादा, पब्लिक इकट्ठी होकर चल रही थी। पाँच अप्रैल की शाम को सब यहाँ थे। महात्मा गांधी ने कहा भाई कल, आज हमारी यात्रा संपन्न हो गई, दांडी पहुंच गए, कल मैं नमक सत्याग्रह, मतलब नमक का जो कानून है कि नमक नहीं बनाना, नमक सिर्फ अंग्रेज बनाएंगे और आपको वो खरीदना है, आपको उस पर टैक्स देना है, जो फ्री की चीज़ है। तो गांधी ने कहा कल सुबह डिसाइड किया गया साढ़े छः बजे नमक कानून तोड़ा जाएगा, यानी मैं नमक बनाऊंगा सुबह साढ़े छः बजे। सारी पब्लिक सुबह सुबह उठ गई और सुबह सुबह महात्मा गांधी भी उठ गए। महात्मा गांधी ने जाके पहले ही बना हुआ था वहां नमक, उठा के बस मुट्ठी में उठा लिया और कहा आज से मैंने नमक कानून तोड़ दिया, जहां जो इंडियन है सब नमक बनाओ और सारे गलत कानून तोड़ दो। महात्मा गांधी की पिक्चर आपने मैगजीन्स में उन्होंने खूब देखी होगी, मिट्टी में, ये मुट्ठी में नमक उठा रहे हैं, पीछे लोग हैं। यहां से कहा गया आज छह अप्रैल सुबह साढ़े छह बजे से कौन सा आंदोलन स्टार्ट हुआ और इसका सबसे पहला स्टेप क्या था? नमक सत्याग्रह। और भी बहुत सारे गलत कानून हैं, जैसे अंग्रेजों ने शराब पीने का आदि हमें जानबूझ के बनाया था। अब जो सरकार भी कर रही है वही ना, शराब को देखो कितना खुलेआम बेच रहे हैं। कल डिप्टी सीएम दिल्ली के ऊपर ब्लेम लगाया ना वो कि भाई शराब में घोटाले में पकड़े गए हैं, वो जो भी देखें गिरफ्तार थे कल वो। <coughs> ये जो शराब है ना, हमारे यहाँ ऐसा नहीं है कि हम बड़े शरीफ थे और हमें शराब का पता ही नहीं था, पहले भी यहाँ था सोमरस नाम से, लेकिन इतना खुलेआम शराब नहीं बिकती थी। जैसे शराब जितनी जल्दी अवेलेबल होगी, जितनी पास अवेलेबल होगी, आदमी उतने ज़्यादा बिगड़ेगा कोई भी। एक तो अब सोचो किसी भी गांव के लड़के को 100 किलोमीटर तक शराब ना मिले तो 100 किलोमीटर जाके शराब लाना थोड़ा सा रिस्की है, घर वाले कहीं मिल गए पीटेंगे पकड़ेंगे तो। अब 20 मिनट भी नहीं जाना, इनफैक्ट 5 मिनट गांव के बाहर चार कोनों पे हर जगह शराब के ठेके बना दिए। तो कोई भी बच्चा, तुम तो चलो बड़े हो, तुम सोचो जो लड़का सातवीं में आठवीं में है उसके बिगड़ने के चांसेस भी बढ़ गए। जैसे ये बहुत पॉजिटिव बात नहीं है, मेरा ये मानना है बीस के बाद तो आदमी वैसे ही समझदार होता है, मैं अपनी जिंदगी बिगाड़ रहा हूँ हर एक को पता होता है, लेकिन तेरह साल के बच्चे को नहीं पता होता कि मैं जिंदगी बिगाड़ रहा हूँ। अगर इतनी आसानी से चीज़ें अवेलेबल हैं, गलत चीज़ें, अगर ड्रग्स को जगह जगह दुकानों पर अवेलेबल है, जो छोटी चीज़ें हैं, तो फिर तो बच्चे बिगड़ने के चांसेस ज़्यादा हैं। अंग्रेजों ने आपके यहाँ शराब खूब धड़ल्ले से बिकने दी क्योंकि उनको इससे कमाई मिलती थी। तो गांधी जी ने कहा ये हमारी पीढ़ी को बिगाड़ रही है। अब जैसे आपके टाइम में ना शराब उतना रिस्की नहीं है, अब ड्रग्स हैं जो हर घर तक, पहले पंजाब पूरी तरह तबाह हो गया, अब अगली स्टेप पर हरियाणा है। हरियाणा की बेल्ट्स में हर जगह बड़ी इजीली अवेलेबल है, चाय के खोखे जहां हैं वहां ड्रग्स मिल रही हैं, और ये बात हर किसी को पता है, पर सरकार कोई स्टेप नहीं लेती। और तो और जो सबको पता है, ये जो ये ढाबे हैं इतने सारे, इन पे भी बड़ा इजीली अवेलेबल हैं ये सब चीज़ें। ये गलत है और ये सब चीज़ें सौ साल तो पकड़ेंगे नहीं, तो दस बीस साल में देखना आप सब कुछ तबाह दिखेगा, क्योंकि तब तो इतनी कनेक्टिविटी नहीं थी, अब तो कनेक्टिविटी भी तो ज़्यादा है। महात्मा गांधी ने कहा शराब के जितनी दुकानें हैं इनको बंद करवाना चाहिए क्योंकि ये लोगों को बिगाड़ रही हैं। अब इस काम को आदमी नहीं करेंगे क्योंकि वो जाके पी आएंगे वहां, इसीलिए कहा आदमी नहीं जाएंगे यहाँ, यहाँ औरतें जाएंगी। तो सब औरतें, औरतें वैसे ही कहती हैं ना भाई कौन शराब बेचता है, उसका सत्यानाश हो, वो मर जाए, वो ये। तो कहा कि औरतों की ड्यूटी लगा दो, जितनी शराब की दुकानें यहाँ औरतें जाएंगी और इन सब शराब की दुकानों को बंद करवाएंगी। तो औरतों को अलग काम दे दिया, आदमियों को कहा तुम नमक कानून ही तोड़ लेना क्योंकि तुम्हारा, तुम्हारा जो कामकाज है वो यहीं तक ठीक रहेगा। उसके बाद कहा स्कूल छोड़ दो, फिर वही पुरानी बातें, कॉलेज छोड़ दो। इस बार एक बात बहुत बड़ी कही, क्या कि कोई भी सरकार को टैक्स मत दो। जब तक इनको टैक्स मिलता रहेगा तो इनको तो कमाई होती रहेगी, हम कुछ भी कर रहे हैं टैक्स तो मिल ही रहा है। कहा इस बार टैक्स बंद करो, जब इनकी कमाई रुकेगी ना तब इनकी अकल ठिकाने आएगी। आप याद करो जब कोरोना में सबसे पहले खुला तो क्या खुला था? शराब। ठेके याद है, लंबी लंबी लाइन। स्कूल सबसे लेट खोले हैं ना, एजुकेशन सबसे लेट खोली है क्योंकि लगता है एजुकेशन से क्या कमाई है। इनकी असली कमाई जिस चीज से थी वो अब 2023 में 22 में आपने लाइव देख लिया, तो तब भी तो सरकार की मोटी कमाई थी। तो औरतों को कहा शराब के धरने, अ, दुकानों पे जाके दो, आदमियों को कहा जो गलत नियम है उसके खिलाफ विरोध प्रदर्शन। पूरे देश में सीडीएम मूवमेंट बहुत बढ़िया चला। सीडीएम का मतलब सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट। आज इतना ही करते हैं, कल बुक्स ले आना, फिर इसको बुक से पढ़ेंगे।